बनारस देश में शायदी कोई और शेहर हो जिसने इतनी विभूतियों को या तो जन्द दिया या पाला पोसा जितनी बनारस ने पंडित रवी शंकर, उस्ताद बिस्मिल्ला खान, किशन महराज, गिर्जा देवी, the list is endless लेकिन बनारस के इन बड़े-बड़े नामों के बीच, हजारों ऐसे हुनरबास भी हैं, जिनको सुनने, जिन से मिलने, बनारस जाना ज़रूरी है उनकी आवाज अच्छानक ही बनारस की किसी गली में, या गंगा के किसी घाट पर सुनने को मिल सकती है जैसे मुझे नवंबर 2017 में तुलसी घाट पर मिले बहुमी निशाद कौन है बहुमी निशाद? मेरे पुरवज ने निशाद घाट में बसा हूँ, आपको सामने मैं बोड चलाता हूँ, और सतूख सुनाता हूँ, मैं गीत, सबको दिल के भाव लगता है, अच्छा लगता है, मेरा तो मेरे पास आती है, लोग भुमी जी कहां है, भुमी जी कहां है बंजा जैनम भर्ग मी, एचुब के मिलल ठीक नहीं के अरे बंजा जैनम भर्ग मी, एचुब के मिलल ठीक नहीं के मोरे मोहनवारे मोरे मोहनवा, यमुना टट पे बुलावे मोहनवा लोग जैनम भर्ग मी, एचुब के मिलल ठीक नहीं के मोहन चुरी चुरी मिलना देका ठीक नहीं के बंजा जैनम भर्ग मी, मैं कहीं सीखा नहीं हूँ आपकी बारी और गंगा मिया की द्या से गाता हूँ और वी सो बरस्त में गारा रहा हूँ गंगा की कचिरी है ठूमरी थोड़ा शीके नहीं है ठूमरी तुमरी तुदानी कहां से आगया मुझको पोई ठीक नहीं कहां से आजाता है मुझको मैं मा देती है मेरी गंगा जू निकल जा सब्द गंगा से तो वही सब्द बन जाता है मेरा और मेरी मा है गंगा तो मैं इसमें अपना गाना गाता हूं थोड़ा रियाज करता हूं इसी स और और भर Bennett आपको शुना ताहूं सब सोजाता है बनागा आज थे लोग विश घालता है। इस माजी कहां सिंगी कौंते लोग ख़डा हो जाता है। आपको जिसे फोख मय लुग विद्यक सकति आपके अंदर उजयता हैі। सच्चा दर बार बाड़ना हो दर बार बाड़ना गंगा महिया जी का महिमा अपार बाड़ सच्च दर बार बाड़ना तोह के दुनिया पूझेला हम हो पूझेला महिया गंगा महिया जी का महिमा अपार बाड़ सच्च दर बार बाड़ना गंगा महिया जी का महिमा अपार बाड़ सच्च दर बार बाड़ना दर बार बाड़ना हो दर बार बाड़ना गंगा महिया जी का महिमा अपार बाड़ सच्च दर बार बाड़ना पर दो जाता हूं तो अपने सूर गाते हैं तो पुरा महला भूर में चार बजे महला जागने लगता है क्या मैं कि जाता हूं अपने महले में उठके तो गाता है जाता हूं चार शीक ने तो मेरा महला बंदि मुस्लीम क्यान चार बजू आगय है। बंदि मुश्लम काने आपया है पल नामे मेरा सोया कनया है पल नामे ये बाबा न बजा डमरू मेरे अनामे अल्ला न बजा डमरू मेरे अनामे मेरा सोया कनया है पल नामे बाबा न बजा डमरू मेरे अनामे लाल रोता है चुपन होता है लाल रोता है चुपन होता है उनके दर्सन को मंतरस्ता है बाबा न बजा डमरू मेरे अनामे अनामे एक बाब बताईए आप इतना गाते हैं मैंने देखा भी रिखटी हो जाती है ज़ाब गाते हैं आप को ऐसा ने लगता कि आप उसको अपना पेशा जादा बना सकते हैं है उस पर पैसा कमा सकती है मैं जरूए हम मैं मैं आपर पहले 20 साल पहले ले आते थे तो हम नहीं गहां कि यार मैं चल जाओंगा तो बनारस मेरा सुना हो जाएगा ये मैं किसको सुनाओंगा में रहिस हावज़ाउंगा तो मैं कहां गाउङगा जाओगब बंबधी रहोंगा ना खरारफृति बन्जगुना समारा अरफ लोगाो तो मैं इसलिए हम छोड़ कभा नहीं गया बनारस हमक कर जो मज़ा है दूनिया कोने में नहीं मज़ा है बनाहुत से बनाहुत बनारस है बनारस जिसको आना है आजाए बनारस में इस नजारा के ले ले बनारस में सुबह बनारस है सुबह बनारस है हर रसो का रस है यह बनारस जिसको आना है आजाए बनारस में बना हुआ रस को पीले गटा गट यह बनारस बनारस पीलो गटा गट यह बनारस सदियों से बना है एप यह बनारस है यह बनारस है यह बनारस है आजाए आजा कभ़ी पैसे का लालच नहीं आतादा देखे, पैसा तो दुनिया कमाता है, पैसा तो है, लालच तो सबको है, हर इंसान को लालच है, बनने का हर इंसान को, हमारा दाल ओटी मेरे कम-कम, मैं चलता रहा हूं, खाता रहा हूं, जीता रहा हूं, और सबको अनंद ले, रहने का मकान चीए क्या, जीवन धारा है तो मका जरूरी जदे मगाने चीले हैं अच्छे काम करते जाए भलदेगा भगवाने रे भायां फल देगा भगमान हरी हरी जपले हरी का नाम हरी आएंगे तेरे काम हरी हरी जपले हरी का नाम हरी आएंगे तेरे का जपना है तो जपले रे बंदे नाम हरी का आज रे बंदे ये मो माया जाले रे बंदे चूटे ना आए आज जपना है तो जपले रे बंदे नाम हरी का आज रे बंदे नाम हरी का हरी बिशनू हरी दास बने बन गए तुलसी दास जपना है तो जपले रे बंदे नाम हरी का आज रे बंदे नाम हरी का मैं गारा हूं कासी में तो मैं मगूँ गता मेरी आवाज ये गुचता रहे हमेशा अभी किसी को काने में ये गुचता रहे कम खुमे को ये जब आपने को रिकॉर्डिंग तो की नहीं कुछ नहीं अपने आप अगया पर फीसु को खोजना ही पड़े गा वपने आप आप आए गा करन मातमा भीत पूझ को अगली बार जवाब बनारस आएं तो यहां के तुलसी घार पर आकर भौमी निशात के लिए जरूर पूछेगा और एक बार इनकी नाव पर घूमने जरूर निकलिएगा क्योंकि यह आपको तो यात्राएं कराएंगे अपनी नाव में आपको गंगा के तर्शन लेकिन जो दूसरी यात्रा बेहत यादगार रहेगी आपके लिए वो होगी इनकी सुरू की यात्रा एक कलमस्त गायकी मस्ती भरी आवाज सुन्नी हो तो पौमी निशाद से जरूर मिलिएगा वारनसी पर इस शहर में धूल धीरे-धीरे उरती है धीरे-धीरे चलते हैं लोग, धीरे-धीरे बचते हैं घंटे, शाम धीरे-धीरे होती है आधा शव में आधा नीन में है आधा शंक में अगर ध्यान से देखो तो ये आधा है और आधा नहीं भी है जो है वह खड़ा है बिना किसी स्तंब के जो नहीं है उसे थामे है राख और रोश्नी के उचे उचे स्तंब आग के स्तंब और बानी के स्तंब धुए के खुश्बू के आदमी के उठे हुए हाथों के स्तंब किसी अलक्षित सूरे को देता हुआ अरग है शताब्दियों से इसी तरह गंगा के जल में अपनी एक टांग पर खड़ा है ये शहर अपनी दूसरी टांग से बिलकुल बेखबर पनारस